हम लोग गुजरात में बजपन से कहावत सुनते हैं निशान चुक माफ नहीं माफ नीचू निशान यानि अगर निशान चुक जाते हैं तो माफ हो सकता है लेकिन अगर निशान नीचा रखते हैं तो उसके लिए कोई माफ ही नहीं हो सकता है कि जब लक्ष ताय करते हैं तो मेरा एक मत रहता है कि लक्ष ऐसा होना चाहिए जो पहूंच में हो लेकिन पकड में नहीं हो यानि लगता है भई मालिये मुझे हाँ छूडा है मैं कोशिश कर रहा हूं नहीं छोड़ा है मेरी पकड में नहीं है तो फिर नया लक्ष की प्रेणा उसी में से पैदा होगी और इसलिए लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि हम कुछ नहीं करने के लिए बड़े बड़े लक्ष की बाते करते रहें मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखे हैं कि ग्रेजुएशन के बाद पूछें कि क्या करते हो तो मैंने देखा था वो कहते थे सीए कर रहा हो तो मैं हरान था इतने सारे लोग सीए कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं तो पता चला कि वो यह मैं कोई 20 साल पहले की बात कर रहा हूं कि यह सीए कर रहा है वैसे क्यों कर रहे है तो मैंने थोड़ा उनके परिवार इधर-उदर बाते करते देखने मैंने पाया कि कुछ नहीं करता हूँ यह जवाब बना भारी रहता है अब 20-22 साल की उमर हो गई है रिष्टे भी आते हैं तो माबाप क्या जवाब दे तो वो भी आसानी से कहते बेटा सीए कर रहा है अब यह लक्ष नहीं है जी यह तो एक प्रकार से चालबाजी है अपने आपको सुरक्चित करने की हमें पहले अपने आपको भली भाती जानना चाहिए अपने तरीके से जानना चाहिए किसी के संदर्ब में नहीं अपने माबाब के सपनों के संदर्ब में नहीं अपने टीचर के संदर्ब संदर्ब नहीं अपके प्रदान बंदरी के भाशन के संदर्ब में नहीं खुद के संदर्ब में मैंने जो ताई किया था पहले क्या हुआ उसका उससे अपको पता चलेगा हाँ मैं इतना तो कर सकता हूँ तो ताई करो यहां नहीं रुकना है पांच कदम और जाना है लक्ष अपने सामर्थ के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए और अपने सपनों की और ले जाने वाला होना चाहिए ऐसा नहों कि सपने ही मरे पड़े हो तो सामर्थ ही मरता चला जाता है और ऐसी जिन्दगी कभी नहीं होनी चाहिए और इसलिए मेरा मत रहेगा कि लक्ष साफ होने चाहिए